पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना नमस्कार आप देख रहें सिटी पोस्ट लाइब और मैं हूँ आपके साथ प्रवाकर पांडे आपको वता दें कि बिपक्च के नेता जिस तरह से बिहार को लेकर बिहार के विशेष राज के दरजे को लेकर सरकार को घरते नजरा रहे थे वहीं पक्ष के नेता इस पर जवाब भी देते नजर आ रहे थे इसी के साथ असोग चौदरी मंत्री जदियू के द्वारा एक बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि बिहार के विशेश राज के दरजे को लेकर यूपिये सरकार में भी ये मांग उठी थी हम लोग मांग किये थे दरजे की मांग कर रहे थे उसमें यूपिये सरकार ने साफ इंकार कर दिया और कहा था कि जिस तरह से प्लानिंग कमिशन में जो प्रापधान है उसके अनुसार विशेश राज का दरजा नहीं मिल सकता है और उसी के साथ उसमें भी बिहार के लिए भी विशेश राज का द दर्जार नहीं दिया जाएगा लेकिन हम लोग लगातार इसकी आवाज को बुलंद करते रहे और अब NDA की सरकार में भी इस बात को हम लोग रखे थे माननिया मुख्यमंत्रे नितीश कुमार भी इस बात को रखे लेकिन जिस तरह की प्लानिंग कमीटी में जिस तरह से प्रा प्लानिंग कमीशन था उस प्लानिंग कमीशन में या प्लानिंग बोर्ड में किस तरह का प्रावधान करा गया जिस तरह का प्रावधान करा गया उस प्रावधानों में किसी भी राज्य को विशेश राज्य का दरजा देना संभव नहीं था और उस समय जो UPA की सरकार थी उसने काफी राज्यों के विसेश राज्य का दरजे का जो मांग आ रहा था उसको देखते हुए ये निर्ने लिया गया था तो वैसे जब सरकार बदली और ये सरकार आई तब भी हम लोगों का विसेश राज्य के मांग को हम लोग बार बार कहते रहें कि प्लानिंग कमिशन, प्लानिंग बोर्ट चेंज करें इसको और इसमें तबादला होना चाहिए लेकिन भारत सरकार की जो इस्तिती थी क्योंकि और भी राज्यों के जो परिस्तिती थी उसमें ये देना संभव नहीं था, तो हम लोगों ने बार-बार कहा कि अगर विसेश राज्य का दरजा नहीं, तो हमें बिलना चाहिए। जो जार करों से ऊपर का है, 26 जार करों तो एक फिस में है, 21 जार है, और भी लगबग लाग, एक लाग के आसपास आएगा ये पाकेज, ये है और आने वाले समय में हम लोग समझते हैं कि और पाकेज बिहार को मिलेगा, आने वाले समय हैं। मैं सदक के चेतर में और कल्चर बिहार के कल्चर पर भी खर्च किया जाएगा और अद्योगी करन के उपर भी खर्च किया जाएगा जो कि बिहार को बहुत बड़ा तौफाब प्रधान मंतरी निरेंदर मोदी ने दिया है और मैं मुख्य मंतरी नितीश कुमार को और प्रधान मंतरी निरेंदर मोदी को सादू बात देता हूँ धन् मानने नहीं परधान मंत्री के द्वारा तो फिलाल इस ख़बर में बस इतना ही आगे के तमाम ख़बरों के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो को लाइक करे, सेर करे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद